प्रिय छात्र एवं छात्राओं, ऑनलाइन क्लासेज में भूगोल के आपका स्वागत है। अपन विश्व की प्रमुख जनजाति पढ़ रहे थे। कल अपन ने भील के बारे में पढ़ा, भील जनजाति का निवास स्थान पढ़े, वस्त्र पढ़ा, आर्थिक क्रियाकलाप पढ़े, निवास गृह पढ़े थे, इनके बारे में अपन ने पढ़ा था। आज देखिए भील जनजाति के समाज व संस्कृति। देखिए भील अनेक पितृसत्तात्मक समूहों व कुलों में संगठित है, यानी भीलों में भी देखें ना तो अपने समाज की भांति इनके पितृसत्तात्मक समाज होते हैं, पिता को ही प्रधान मानते हैं अपने समाज में। अलग अलग इनके वंश होते हैं, कुल का मतलब वंश होते हैं, उनमें संगठित रूप से रहते हैं। प्रत्येक कुल के लोग अलग अलग गांवों में रहते हैं, यानी प्रत्येक वंश के देखें, प्रत्येक कुल के लोग देखें, वो अलग अलग गांवों में रहते हैं। प्रत्येक कुल का अपना अपना गण चिन्ह होता है। गण चिन्ह का मतलब चिन्ह होता है अलग अलग जिस कुल से संबंधित है उसका अलग अलग चिन्ह इनके पास होता है कि किस वंश में है, किस कुल में जन्म हुआ है, कौन सा इनका वंश है, वो प्रत्येक कुल का निर्धारित किया गया है। भील युवा हो या वृद्ध हो उसकी पत्नी जरूर होती है, यानी भीलों में देखें तो सभी की लग पत्नी पाई जाती है। इसमें बहुपत्नी प्रथा भी पाई जाती है, यानी भील में देखें तो इस जनजाति के लोग एक से अधिक पत्नी भी रखते हैं। विवाह के समय देखें कन्या का मूल्य चुकाना पड़ता है, जिसे दापा कहते हैं। छोटा प्रश्न कई बार आता है, दापा क्या होता है, यानी भील जनजाति में विवाह के समय कन्या का मूल्य जो चुकाते हैं उसे क्या कहते हैं, दापा कहते हैं। तो ध्यान रखना है, जो लड़के के पिता के द्वारा लड़की के पिता को देता है, यानी लड़के का जो पिता होता है वो लड़की के पिता को एक प्रकार से लड़की का मूल्य देता है, उसे ही दापा कहते हैं। गोल गधेड़ो गाधेड़ो है प्रथा द्वारा कोई भी युवक सूरवीरता और साहस का कार्य दिखलाते हुए शादी हेतु युवती को चुनने का अधिकार रखता है, यानी गोल गधेड़ो प्रथा पाई जाती है। इसमें रिवाज है एक, ध्यान रखना, कई बार छोटा प्रश्न आता है, गोल गधेड़ो प्रथा कौन सी जनजाति में पाई जाती है, तो कौन सी में पाई जाती है, भील जनजाति में पाई जाती है। यानी एक रिवाज है जिसमें कोई भी युवक भील जनजाति का है वो सूरवीर यानी अपनी शौर्यता का पराक्रम दिखाता है, साहस दिखाता है और शादी हेतु समाज में युवती को चुनने का क्या पाता है, अधिकार पाता है कि मैं शादी कर सकता हूँ किसी युवती से, अपना साहस और सूरवीरता का परिचय देते हुए। ये प्रकृति के पूजक होते हैं, यानी प्रकृति को प्रमुख स्थान मानते हैं, क्योंकि जंगलों में रहते हैं, वनों में रहते हैं, तो प्रकृति का इनके जीवन में देखें बहुत ज़्यादा महत्व है। इसके साथ ही हिंदू देवी देवताओं की पूजा करते हैं, यानी जितने भी हिंदू देवी देवता उनकी पूजा करते हैं। अंधविश्वासी भी होते हैं, यानी भूत प्रेत जादू टोनों में ये भी विश्वास रखते हैं अन्य जनजातियों की तरह। होली और दीपावली इनके क्या महत्वपूर्ण पर्व है, यानी हिंदू धर्म में जैसे बड़े त्यौहार अपने पर होली दीपावली वो मनाते हैं, इसके अलावा हिंदू धर्म के जितने भी त्यौहार हैं वो इनको ये खुशी खुशी मनाते हैं। तो ये इनका समाज और संस्कृति, यानी बड़ा प्रश्न तो ना है कि भील जनजाति के समाज और संस्कृति का वर्णन कीजिए, लेकिन छोटा प्रश्न आ सकता है। जैसे एक तो दापा ध्यान रखना है कि विवाह के समय कन्या का जो मूल्य चुकाते हैं उसे क्या कहते हैं, दापा कहते हैं भील जनजाति में, जो लड़की का पिता लड़की के पिता को देता है।
और एक गोल गादेड़ो प्रथा क्या है, यानी गोल गादेड़ो प्रथा में देखें तो कोई भी युवक सूरवीरता और साहस का कार्य दिखलाते हुए शादी हेतु युवती को चुनने का अधिकार पाता है। यानी कोई भी भील जनजाति में देखें जो युवक सूरवीर है, साहसी है, वो इस प्रकार का पराक्रम दिखा दे तो भील जनजाति में उसे शादी हेतु वो युवती का चयन कर सकता है, प्रस्ताव रख सकता है। तो ये गोल गधेड़ो देखना छोटा प्रश्न आता है कई बार कि गोल गधेड़ो प्रथा कौन सी जनजाति में पाई जाती है, तो कौन सी में पाई जाती है? भील जनजाति में पाई जाती है। बाकी हिंदू देवी देवताओं को मानते ही हैं, होली दीपावली इनके मुख्य पर्व हैं। बाकी जितने भी त्यौहार आते हैं हिंदू देवी देवताओं, अब हिंदू धर्म से संबंधित उनको ये पूजा करते हैं, मनाते हैं पर्व के रूप में। अलग से लाइन देखनी है, फायरे फायरे क्या है? भीलों का रणघोष है। यानी कई बार छोटा प्रश्न आ जाता है, फायरे फायरे क्या है? भीलों का रणघोष। रणघोष का मतलब युद्ध के समय, यानी कोई भी संकट आ जाए या कोई ऐसी स्थिति आ गई जब भील अपने आप को संकट की स्थिति में देखते हैं तो ये फायरे फायरे की आवाज़ लगाते हैं और सारे भील एक समूह में क्या हो जाते हैं, इकट्ठे हो जाते हैं। इसका मतलब उस समय देखें तो भील जनजाति किसी बड़ी आपत्ति में है, विपत्ति में, तो फायरे फायरे के इनका रणघोष है। यानी एक प्रकार का युद्ध का आवाज़ कह सकते हैं कि युद्ध के समय लगाने वाली आवाज़ है। यानी जैसे ही संकट में होंगे तो किस प्रकार का उच्चारण करते हैं, फायरे फायरे करते हैं। तो ये छोटा प्रश्न देखना एक नंबर का आ जाए तो फायरे फायरे क्या है, भीलों का रणघोष है। एक लाइन अलग से फिर और लिखी हुई देखनी है कि भीलों के समस्त पाल के मुखिया को गमेती कहते हैं। पाल और फला अपन ने कल पढ़ा था कि भीलों के छोटे गांव के समूह क्या कहते हैं, फला कहते हैं, और भीलों के बड़े गांव के समूह क्या कहते हैं, पाल कहते हैं। तो भीलों के समस्त पाल यानी बड़े गांव का जो समूह होता है उसके मुखिया को गमेती कहते हैं। कई बार प्रश्न आता है गमेती क्या है या गमेती किसे कहते हैं, तो भीलों के समस्त पाल के मुखिया को, पाल समझ गए, कल अपन ने पढ़ा था कि भीलों के बड़े गांव के समूह क्या कहते हैं, पाल कहते हैं, और पाल के मुखिया को क्या कहते हैं, गमेती कहते हैं। तो ये अपनी भील जनजाति पूरी है जो तीसरी जनजाति थी, यानी पहली अपने एस्किमो पढ़ी, दूसरी अपने बुशमैन पढ़ी, तीसरी भील पढ़ी। यानी दो नंबर का पाठ है, पिछली बार ये दो नंबर का प्रश्न आया था, एस्किमो और भील में वस्त्र और निवास गृह के आधार पर तुलना करना आया था। यानी बड़ा प्रश्न इसमें नहीं आएगा कि भील जनजाति के निवास गृह, निवास निवास गृह, वस्त्र और समाज और संस्कृति का वर्णन कीजिए। इनमें से छोटे प्रश्न देंगे बीच में से, या जैसे फायरे फायरे आ गया, गमेती क्या है, गोल गधेड़ो प्रथा कौन सी जनजाति में पाई जाती है, या भीलों के वस्त्रों के बारे में लिखिए, या फला या पाल किसे कहते हैं। तो भीलों के छोटे गांव का समूह को फला कहते हैं और भीलों के बड़े गांव के समूह क्या कहते हैं, पाल कहते हैं।
तो ये तीसरी अपनी जनजाति पूरी है। दूसरे पार्ट में एस्किमो, बुशमैन और उसके बाद है भील जनजाति। भील के बारे में अपन दोबारा से पढ़ेंगे राजस्थान की जनसंख्या और जनजातियों में। भील, मीणा, गरासिया, वहाँ दोबारा से बड़ा प्रश्न आता है तो उसमें पूरा विस्तार से पढ़ेंगे इनके सामाजिक जीवन, आर्थिक व्यवस्था, इनका रहन सहन, धार्मिक परंपराएं, रीति रिवाज, वो सब दोबारा विस्तार से अपन पढ़ेंगे भारत भूगोल में। चौथी और लास्ट जनजाति देखिए इस पार्ट में, गोंड जनजाति है। देखिए गोंड जनजाति, ये गोंड जनजाति देखें, ये भी भारत में पहाड़ी क्षेत्रों में निवास करती है। यानी भारत में देखें तो इसका निवास क्षेत्र मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, तेलंगाना, महाराष्ट्र, उड़ीसा तथा आसाम में है। यानी ये जो क्षेत्र भारत के मुख्य राज्य हैं, जैसे मध्य प्रदेश के पहाड़ी क्षेत्र हो गए, छत्तीसगढ़ के हो गए, झारखंड के हो गए, तेलंगाना के हो गए, महाराष्ट्र के, उड़ीसा तथा आसाम है, इन पहाड़ी क्षेत्रों में जनजाति भारत में निवास करती है। यह सतपुड़ा की पहाड़ियाँ महाराष्ट्र में अपन ने पढ़ी थी पहले भी। मैकाल छत्तीसगढ़, सोनदेवगढ़ छत्तीसगढ़, उच्च भूमि यानी पठारी क्षेत्र है छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश का, बस्तर छत्तीसगढ़ और गढ़ जात की जो पहाड़ियाँ हैं उड़ीसा में, इन क्षेत्रों में देखें तो ये जनजाति क्या करती है, निवास करती है। इन पहाड़ियों की ऊंचाई देखें तो 600 से 900 मीटर के बीच होती है। तो ये इनका निवास क्षेत्र है कि मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, तेलंगाना, महाराष्ट्र, उड़ीसा तथा आसाम ये मुख्य राज्य हैं जहाँ पर गोंड जनजाति का निवास पाया जाता है। ये भी जंगलों में रहने वाली प्रकार की जाति है और भारत के जो ऊंचाई वाले क्षेत्र हैं, पहाड़ी क्षेत्र हैं, वहाँ पर ये जनजाति भारत में पाई जाती है। और ये सतपुड़ा की पहाड़ियाँ हैं, महाराष्ट्र में पड़ा था मैकाल छत्तीसगढ़, सोन देवगढ़, ये भी छत्तीसगढ़ के क्षेत्र है। और उच्च भूमि यानी उच्च भूमि पठारी क्षेत्र है पूरा, बस्तर का क्षेत्र है छत्तीसगढ़ का, गढ़ जात की पहाड़ियाँ हैं उड़ीसा में, इन क्षेत्रों में देखें तो ये जनजाति पाई जाती है। और इन पहाड़ियों की ऊंचाई देखें तो 600 से कितनी होती है, 900 मीटर के बीच होती है। यानी पूरे पहाड़ी वाले क्षेत्र हैं, ऊंचाई वाले क्षेत्र हैं, तो इन पहाड़ी के ऊंचाई वाले क्षेत्रों में देखें तो 600 से 900 मीटर के बीच देखें तो ये गोंड जनजाति पाई जाती है। तो इसमें निवास क्षेत्र थोड़ा ध्यान में रखना है कि गोंड जनजाति भारत के कौन कौन से राज्यों में निवास करती है। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, तेलंगाना, महाराष्ट्र, उड़ीसा तथा आसाम ये राज्य हैं। और इन राज्यों में भी देखें तो ऊंचाई वाले क्षेत्र हैं, जो पहाड़ी क्षेत्र मुख्यतः, उन दुर्गम और पहाड़ी क्षेत्रों में ये जनजाति भारत में क्या करती है, निवास करती है। देखिए गोंड जनजाति का निवास क्षेत्र, जैसे अभी पढ़ा अपन ने मध्य प्रदेश का क्षेत्र है, महाराष्ट्र।
देखिए, ये पढ़ रहे थे अपने गोंड जनजाति के निवास क्षेत्र, यानी महाराष्ट्र का क्षेत्र है, मध्य प्रदेश का क्षेत्र है, उड़ीसा का क्षेत्र आएगा कुछ, ये क्षेत्र है पूरा, और ये तेलंगाना का क्षेत्र है। तो इन पहाड़ी क्षेत्रों में जनजाति भारत में क्या करती है, निवास करती है। मानचित्र में दर्शाना नहीं आएगा, केवल आपको समझाने के लिए बताया गया कि ये भारत के मुख्य मुख्य क्षेत्र हैं जहाँ पर ये गोंड जनजाति क्या करती है, भारत में निवास करती है। भारत के दुर्गम क्षेत्र हैं, पहाड़ी क्षेत्र हैं, और इन्हीं पहाड़ी क्षेत्रों में 600 से 900 मीटर की जो ऊंचाई वाले क्षेत्र हैं उनमें महाराष्ट्र का क्षेत्र हो गया, थोड़ा सा मध्य प्रदेश का है, छत्तीसगढ़ का है, तेलंगाना का है, उड़ीसा का क्षेत्र है। इन क्षेत्रों में क्या करती है जनजाति, गोंड जो जनजाति है वो निवास करती है, या यहाँ पर इनका मुख्यतः निवास भारत में पाया जाता है। देखिए आर्थिक क्रियाकलाप गोंड जनजाति के, गोंड जनजाति पढ़ रहे हैं। आर्थिक क्रियाकलाप में अपने सभी जनजातियों में पढ़ा है कि ये लोग क्या होते हैं, आत्मनिर्भर होते हैं। आत्मनिर्भर मतलब स्वयं में अपना छोटा मोटा, जैसे ज़्यादातर पहाड़ी क्षेत्रों में रहते हैं तो वनों से इकट्ठा कर लिया, या फिर जैसे कृषि करने का भी काम करते हैं, जैसे इसमें दे रखा है इनका मुख्य व्यवसाय झूमिंग कृषि और आखेट करना है। झूमिंग कृषि अपन ने कल भीलों में भी पढ़ा था, चिमाता और दजिया याद हो तो, कि भीलों द्वारा पहाड़ी भागों में की जाने वाली झूमिंग या स्थानांतरित कृषि को चिमाता कहते हैं, और मैदानी भागों में की जाने वाली क्या कहलाती है, दजिया कहलाती है। झूमिंग अपन ने पढ़ा ही था कि एक प्रकार की स्थानांतरित कृषि होती है जिसमें चार पाँच वर्ष एक जगह खेती की, वनों को काट कर या जलाकर, और जैसे ही इसमें उपजाऊपन कम हो जाएगा, उर्वरा शक्ति कम हो जाती है, तो ये लोग क्या करते हैं, अपना स्थान बदल लेते हैं। तो वो कृषि कौन सी कहलाती है, झूमिंग कृषि। तो इन गोंड जनजाति के लोगों के द्वारा भी देखिए इनका मुख्य व्यवसाय क्या होता है, झूमिंग कृषि होता है। वह आखेट करना होता है। आखेट का मतलब शिकार करते हैं, क्योंकि जंगलों में रहेंगे तो जीव जंतुओं को मारकर इनका शिकार करना का क्या रहता है, मुख्य कार्य रहता है। कुछ लोग वन उत्पाद संग्रह भी करते हैं। वन उत्पाद मतलब वनों से जो भी औषधियाँ प्राप्त होती हैं, जड़ी बूटियाँ प्राप्त होती हैं, उनको भी इकट्ठा कर लेते हैं, जैसे गोंद है या और कुछ इनको प्राप्त हो रहा है छाल के रूप में पेड़ पौधों से। पशुपालन भी करते हैं, मछली पकड़ने का कार्य भी करते हैं। तो ये क्या है, भील जनजाति के मुख्य आर्थिक क्रियाकलाप है। यानी छोटा प्रश्न आ सकता है कि भील जनजाति का मुख्य आर्थिक क्रियाकलाप क्या है, तो इनका मुख्य व्यवसाय एक तो झूमिंग कृषि करना, इसके साथ साथ आखेट करना, और कुछ लोग देखें वन उत्पाद संग्रह करते हैं, यानी वनों से जो उत्पाद प्राप्त होते हैं उनको इकट्ठा करते हैं, इसके साथ साथ पशुपालन करते हैं और मछली पकड़ने का कार्य भी करते हैं। फिर अलग से लिखा है तो आर्थिक क्रियाओं में ध्यान में रखना है कि गौंड जनजाति द्वारा की जाने वाली झूमिंग कृषि को दिप्पा या पेंडा कहते हैं। अलग से नाम याद रखना है, दिप्पा या पेंडा क्या है। अपन ने भारत कृषि में भी पढ़ा था कि दक्षिणी भारत के जो जैसे पहाड़ी क्षेत्र या दक्षिणी भारत में देखें तो गोंड जनजाति द्वारा की जाने वाली झूमिंग कृषि को क्या कहते हैं? दीपा और पेंडा कहते हैं। यानी इसका नाम दीपा भी या पेंडा भी, जैसे चिमाता और दजिया अपन ने भीलों में पढ़ा था, वैसे ही ये गोंड जनजाति एक प्रकार की स्थानांतरित कृषि करती है, जिसमें पेड़ों को साफ किया, जलाया, उनको काट कर की जाती है। तो ऐसे पहाड़ी भागों में जो ये झूमिंग कृषि करते हैं इसको क्या कहते हैं? दीपा या पेंडा कहते हैं। छोटा प्रश्न आ सकता है, दीपा या पेंडा क्या है? तो गोंड जनजाति द्वारा की जाने वाली झूमिंग कृषि को क्या कहते हैं? दीपा या पेंडा कहते हैं। ये कृषि देखें पहाड़ी क्षेत्रों में ढालों पर सीढ़ीदार खेतों में की जाती है। यानी पहाड़ी क्षेत्रों में देखें तो, क्योंकि पहाड़ी क्षेत्रों में देखें तो भूमि, पहाड़ी क्षेत्रों में ढाल अधिक होता है, तो ये सीढ़ीदार खेत बनाते हैं। सीढ़ीदार खेत अपन पढ़ा था ना पहाड़ी क्षेत्रों में, जैसे चावल की खेती में पढ़ा था। तो इस प्रकार की कृषि में क्या होता है, विपरीत ढाल बनाकर ये बुआई करेंगे, जिससे मिट्टी का कटाव भी क्या होता है पहाड़ी क्षेत्रों में कम होता है। और इन्हीं पहाड़ी क्षेत्रों में सीढ़ीदार ढाल बनाकर इस प्रकार कृषि गोंड जनजाति द्वारा की जाती है। तो इसमें दिप्पा या पेंडा अच्छे से याद करना है कि गोंड जनजाति द्वारा की जाने वाली झूमिंग कृषि को दिप्पा या पेंडा कहते हैं। और ये कृषि पहाड़ी क्षेत्रों में ढालों पर सीढ़ीदार खेतों में की जाती है। यानी पहाड़ी क्षेत्रों में देखें तो ढाल जो होते हैं खेत के, उसके विपरीत इसमें बुआई करेंगे, जिससे मिट्टी का कटाव क्या होता है, कम होता है। तो इस प्रकार की कृषि क्या कहते हैं, दीपा या पेंडा कहते हैं। दोनों याद रखनी। अगला देखिए गोंड जनजाति में वस्त्र और आभूषण। गोंड प्राय देखिए सूती वस्त्र पहनते हैं, यानी वनों में रहते हैं, पहाड़ी क्षेत्रों में रहते हैं, तो ज़्यादा वस्त्र तो पहनते नहीं, सूती वस्त्र ही पहनते हैं। पुरुष मुख्यतः धोती पहनते हैं और स्त्रियां साड़ी पहनती हैं। स्त्री और पुरुष दोनों ही देखें चांदी व एल्यूमिनियम के गहने पहनते हैं, यानी आभूषण भी पहनते हैं, जैसे चांदी हो गए, एल्यूमिनियम हो गए, इस प्रकार के बने आभूषण स्त्रियां और पुरुष दोनों ही पहनते हैं। स्त्रियां कांच की चूड़ियां भी पहनती हैं, यानी स्त्रियां देखें तो गोंड जनजाति की जो भी स्त्रियां वो कांच की चूड़ियां भी पहनती हैं। तो ये वस्त्र और थोड़ा आभूषण में ध्यान रखना है, पता नहीं दो जनजाति की तुलना करनी आ जाए भील और जैसे गोंड में आ गई या एस्किमो और गोंड में आ गई कि वस्त्र आभूषण और निवास गृह के आधार पर तुलना कीजिए। तो गोंड जनजाति प्राय सूती वस्त्र पहनती है और पुरुष धोती बांधते हैं, स्त्रियां साड़ी पहनती हैं। स्त्री और पुरुष दोनों ही देखें चांदी और एल्यूमिनियम के गहने पहनते हैं, यानी चांदी के भी गहने हो गए, आभूषण होते हैं एक प्रकार के, और एल्यूमिनियम के गहने पहनते हैं। और स्त्रियां भी देखें तो कांच की चूड़ियां पहनती हैं। अगला पॉइंट देखिए गोंड में निवास घर है, यानी इनके आवास कैसे होते हैं जिनमें ये रहते हैं। गोंड नंगले, नंगले है अर्थात पल्ली। नंगले का मतलब होता है जिसमें चार पांच घर के समूह को बोल सकते हैं, जिसको अपन ढाणी कह सकते हैं, पल्ली कह सकते हैं, नंगले कह सकते हैं। यानी चार पांच गांव का जो समूह होता है उसको क्या कहते हैं, नंगले अथवा पल्ली कहते हैं। और ये अपन अधिवास में ही पढ़ेंगे, आगे मानव भूगोल में आएगा। यानी प्रकीर्ण अधिवास होते हैं इस प्रकार के, जो ज़्यादातर भारत में जनजातियों द्वारा बनाए जाते हैं और पहाड़ी क्षेत्रों में इस प्रकार के अधिवास पाए जाते हैं। तो गोंड जनजाति इसे नंगले अर्थात पल्ली और छोटे छोटे गाँवों में रहती है। यानी नंगले और पल्ली का मतलब चार पांच घरों के समूह को बोलते हैं, जिसको अपन ढाणी कह सकते हैं। और छोटे छोटे गाँवों का क्या होता है, इनका समूह होता है। इनके मकान घास फूस व मिट्टी से बने होते हैं। यानी इनके मकान में देखें तो घास फूस मिट्टी जो स्थानीय सामग्री इनको उपलब्ध होती है उसको ही प्रयोग करके देखें तो ये अपने क्या बनाते हैं, मकान या आवास बनाते हैं और उनमें ही रहते हैं। तो ये क्या इनके निवास गृह कि नंगले अर्थात पल्ली और छोटे छोटे गांवों में रहते हैं और इनके मकान देखें तो घास फूस और मिट्टी से क्या होते हैं, बने होते हैं। अगला पॉइंट देखिए, समाज व संस्कृति गोंड की। गोंड पितृसत्तात्मक समाज की रचना करते हैं। यानी यहाँ पर भी देखें, जैसे भीलों में पढ़ा था, पिता को ये प्रधान मानते हैं, मुखिया होता है, पिता का समाज में आदर करते हैं अपने। और ये पुरुष प्रधान समाज है, यानी पुरुष प्रधान यानी पुरुषों को मुख्यतः प्रधान माना जाता है, समाज का मुखिया होता है। पिता की मृत्यु के पश्चात संपूर्ण अचल संपत्ति उसके पुत्रों में बांट दी जाती है। यानी जैसे ही गौड़ जनजाति में परिवार के मुखिया पिता थे, उनकी मृत्यु हो गई, अचल का मतलब जो भी स्थिर संपत्ति होती है इनके पास, वो जितने भी इनके पुत्र होते हैं उसमें समान रूप से बांट दी जाती है। सबसे बुजुर्ग परिवार का मुखिया होता है, यानी इस परिवार में देखें बुजुर्ग मतलब जो वृद्ध है, सबसे जिसकी आयु ज़्यादा है परिवार में, वो परिवार का क्या होता है, मुखिया होता है। गांव का मुखिया पटेल कहलाता है। ध्यान रखना है, पटेल किसे कहते हैं कि गौड़ जनजाति में गांव का मुखिया क्या कहलाता है, पटेल कहलाता है। जैसे भील में पढ़ा था ना, समस्त पाल का मुखिया क्या कहलाता है, गमेती कहलाता है। तो इनमें छोटे प्रश्न दे देते हैं कई बार बीच में निकाल कर एक नंबर का कि पटेल किसे कहते हैं। तो गौड़ जनजाति में गांव का मुखिया क्या कहलाता है, पटेल कहलाता है। तो यह है इनकी समाज और संस्कृति की पितृसत्तात्मक समाज की रचना करते हैं। पुरुष प्रधान समाज होता है, यानी पुरुष को समाज में क्या होता है, महत्वपूर्ण स्थान होता है। पिता की मृत्यु के पश्चात देखें तो संपूर्ण अचल संपत्ति, यानी देखें संपूर्ण जो भी इनके पास स्थिर संपत्ति होती है वो उसके पुत्रों में बराबर रूप से क्या कर दी जाती है, बांट दी जाती है। और सबसे बुजुर्ग देखें तो वो परिवार का क्या होता है, मुखिया होता है। और गांव का मुखिया क्या कहलाता है, पटेल कहलाता है। तो कई बार प्रश्न आता है कि पटेल किसे कहते हैं, कि गौड़ जनजाति में गांव का मुखिया क्या कहलाता है, पटेल कहलाता है।
फिर देखिए गौड़ जनजाति में देखें गांव के पुजारी या पुरोहित को देवारी कहते हैं। कई बार प्रश्न आता है देवारी किसे कहते हैं, यानी गांव में देखें तो गौड़ जनजाति में जो पूजा का काम करता है या जिसको महत्वपूर्ण स्थान होता है, धार्मिक संस्कार वगैरह कराता है, पुरोहित जो होता है उसको क्या कहते हैं, देवारी कहते हैं। तो गौड़ जनजाति में देखें गांव के पुजारी और पुरोहित को ही क्या कहते हैं, देवारी कहते हैं। तो ये एक नंबर का प्रश्न देखना है कि पुरोहित या देवारी किसे कहते हैं, तो गौड़ जनजाति में गांव के पुजारी या पुरोहित को क्या कहते हैं, देवारी कहते हैं। तो ये गौड़ जनजाति अपनी पूरी हुई। तो ये अपना अब कुल मिलाकर दूसरा पाठ आज कंप्लीट हो चुका है। और दूसरे पाठ में भी देखिए अपन ने पढ़ा था पहली इकाई में पहला और दूसरा दो पार्ट हैं, दोनों में से कितने अंक के प्रश्न आएंगे परीक्षा में, चार अंक के प्रश्न आएंगे। तो इसमें दो अंक का प्रश्न ही आएगा, बड़ा प्रश्न ही आएगा कि एस्किमो जनजाति के निवास क्षेत्र है, वस्त्र, आर्थिक क्रियाओं का वर्णन कीजिए, या फिर बुशमैन का आ गया, या फिर भील का आ गया, या फिर गोंड का, ऐसा बड़ा प्रश्न नहीं आएगा, केवल छोटा प्रश्न आएगा। जैसे पिछली बार पूछा गया कि भील और एस्किमो जनजाति के निवास गृह और वस्त्र के आधार पर क्या कीजिए, तुलना कीजिए। तो बीच बीच में से जो एक एक नंबर के प्रश्न वो अच्छे से देखने, छोटे प्रश्न जैसे इग्लू क्या होते हैं, एस्किमो में अपन ने पढ़ा था, इतरुपाक विधि क्या है, सलेज क्या है, ये इस तरह से याद करने। या फिर बुशमैन में पढ़ा था इनके निवास क्षेत्र क्या है, बेचवाना लैंड क्या है, बुशमैन क्या है, आ, वो आर पशुओं का शिकार करने कौन से दो तरीके हैं। या फिर इसी प्रकार भील में देखना है कि भील में एक तो कृषि देखनी चाहिए, माता और दजिया क्या है, या भीलों के वस्त्रों के बारे में बताइए, भीलों के निवास गृह के बारे में बताइए, या भीलों के समाज और संस्कृति पर टिप्पणी लिखिए। या लास्ट अपन ने अभी गोंड पढ़ा है तो गोंड जनजाति के निवास क्षेत्र, या फिर दीपा और पेंडा किसे कहते हैं जो पढ़ा है अच्छे से देखना है कि गोंड जनजाति द्वारा की जाने वाली झूमिंग कृषि को दीपा या पेंडा कहते हैं। या फिर निवास गृह पर जैसे टिप्पणी आ गई गोंड और भील की तुलना आ गई, तो गोंड नगले यानी छोटे गांव के समूह अर्थात पल्ली, छोटे जो चार पांच घरों का समूह होता है उनमें रहते हैं, और इनके मकान घास फूस और मिट्टी से क्या होते हैं, बने होते हैं। और समाज और संस्कृति में देखें तो पितृसत्तात्मक इनका समाज होता है, पुरुष प्रधान समाज है, पिता की मृत्यु के बाद संपत्ति को बांट दिया जाता है, और सबसे बुजुर्ग परिवार का क्या होता है, मुखिया होता है, गांव का मुखिया यहाँ पटेल कहलाता है। ये छोटे प्रश्न अच्छे से देखने हैं। जैसे गमेती पढ़ा था ना भीलों में कि समस्त गांव के पाल के जो मुखिया होता है वो गमेती कहलाता है। ऐसे ही गौड़ जनजाति में देखें तो गांव का मुखिया क्या कहलाता है, पटेल कहलाता है। और गौड़ जनजाति में देखें तो गांव के पुजारी या पुरोहित को क्या कहते हैं, देबारी कहते हैं। तो इसी के साथ अपना दूसरा पाठ पूरा है। ये नोट्स पीडीएफ के रूप में आपको भेजे जा रहे हैं, उनके आपको अच्छे से नोट्स के रूप में लिखने। उसके बाद अपन कल तीसरा पार्ट शुरू करेंगे।